तो अब ऐसा है कि अब मिसलेनियस के कुछ एग्जांपल्स देखते हैं, रिलेशन फंक्शन सब देख चुके हो। तो इसमें पहला सवाल जो है वो तो बहुत आसान है, उसको खुद से ट्राई कर लेना, जिसमें करना कुछ नहीं है, एक लीनियर फंक्शन का ग्राफ बनाना है। हम अगले सवाल से स्टार्ट करेंगे। तो हमारा बोल रहा है ये सवाल कि let R be a relation from Q to Q, मतलब रेशनल नंबर से रेशनल नंबर में एक रिलेशन है हमारे पास जो कि कुछ इस तरीके से गिवन है। R is equal to A comma B such that A comma B is element of Q। ठीक है। अच्छा, इसके अलावा और भी लिखा हुआ है and A minus B is element of Z। मतलब क्या है, रिलेशन है क्या है, ऐसा रिलेशन है मतलब जहाँ पे ए माइनस बी एक इंटीजर होना चाहिए। बताओ कोई दिक्कत? तो इसमें बोल रहा है शो that कि a comma a is element of R for all a is element of Q। भाई ए कॉमा ए एलिमेंट होगा कि नहीं होगा, सोचो ना। ए माइनस ए क्या होगा, जीरो, जीरो एक इंटीजर है एकदम है, तो इसका मतलब हंड्रेड परसेंट ये तो होगा। ठीक है, तो लिखोगे for a comma a element of R क्या होगा, a minus a is equal to zero which is element of Z, hence a comma a is element of R. कोई दिक्कत? ठीक है ना। दूसरा, दूसरा बोल रहा है for a comma b element of R, a comma b element of R implies that b comma a is element of R. सोचो कैसे, तो इसके लिए अगर चेक करोगे तो a minus B अगर एलिमेंट ऑफ z होगा, इंटीजर होगा, ठीक है, तो क्या है कि b minus ए जो होगा ना, अगर a minus B x आया है तो b minus ए क्या आएगा, माइनस एक्स, और वो भी तो इंटीजर ही होगा ना। तो इसका मतलब क्या, a comma b अगर है तो b comma a तो होगा ही होगा इस रिलेशन में, कोई दिक्कत। तीसरा पार्ट क्या बोल रहा है कि अगर a comma b है एलिमेंट, a comma b है element of R and b comma c है एलिमेंट ऑफ R, तो ये इम्प्लाई करता है a comma c is element of R। ठीक है, तो सिंपल सा ये भी है, देखो a comma b है अगर तो a minus B, B क्या है, b minus c, ठीक है, और ये एक इंटीजर है, ये एक इंटीजर है, एलिमेंट ऑफ जेड है, ये भी एलिमेंट ऑफ जेड है। अब देखो ऐसा है कि दोनों को अगर मैं जोड़ दूं तो a minus b plus b minus c क्या मिलेगा, a minus सी, और ये भी तो इंटीजर ही आएगा ना, जो इसको इम्प्लाई कर दिया ना। तो बहुत ही सिंपल सा ये सवाल था, इसमें कोई दिक्कत? ठीक है। तो अगला सवाल जो हमारे पास है वो है, देखो ये बोल रहा है कि f जो एक फंक्शन इसने दिया हुआ है कुछ ऐसा है, one one two three zero minus one minus one minus three, ठीक, ये फंक्शन है और ये एक लीनियर फंक्शन है from Z to Z. Function जो है वो जेड से जेड है और साथ में लीनियर फंक्शन है, ठीक है। अब लीनियर फंक्शन का जो स्टैंडर्ड ऑर्डर होता है ना वो y is equal to m x plus c का होता है, इसी से हम लोग को हमेशा लाइन मिलता है, ठीक है। जब स्ट्रेट लाइन पढ़ोगे तो ज़्यादा क्लियर रहेगा कि ये इक्वेशन ऑफ लाइन है in point slope form, slope intercept form, ठीक है। तो अब इसको अपन को करना क्या है, तो देखो ऐसा है कि एक एक जोड़ी को लेके देख लो ना, सबसे अच्छा जीरो वाला लगता है मेरे को हमेशा। तो ये क्या बोल रहा है, f of zero is equal to minus one, तो मतलब y की वैल्यू माइनस वन है, m है, x zero है और c है, तो c की वैल्यू माइनस वन मिल गई क्या? कोई और ले लेते हैं एक जोड़ी, वन वन अच्छा लग रहा है, तो one is equal to one into x plus c की वैल्यू कितनी है, माइनस वन, तो x की वैल्यू कितनी आ गई, देखो माइनस वन तो जाके क्या हो जाएगा टू, ठीक। तो अपने को इक्वेशन क्या मिल गया, y is equal to two x minus one हो गया, यही है वो फंक्शन, सिंपल था,
तो एक्स का एक्स का वैल्यू कैसे एम का वैल्यू आएगा ना वो तो।
समझे? अच्छा सॉरी ये मिस हो गया मेरे से, यहाँ पे लिखते टाइम गड़बड़ हो गया है, m into x की जगह पे वन डालें, ठीक। तो यहाँ से अपन को m मिला होगा और m put किए हैं, मैं बोला सही हूँ, लिखते टाइम गड़बड़ हो गया है, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल जो है ये थोड़ा मज़ेदार है, ये बहुत ही सिंपल था, बट अगला वाला क्या है, find the domain of function दिया हुआ है ये x square plus three x plus five divided by x square minus five x plus four, ठीक। अब देखो ऐसा डोमेन होता क्या है, वो वैल्यूज जो मैं x की जगह पे फंक्शन में इनपुट दे सकता हूँ, जो वैल्यूज रख सकता हूँ, ठीक। अब यहाँ पर रोकेगा कौन भाई, पॉलिनोमियल होता तो कोई भी रख, रख सकते थे, बट यहाँ रोकने वाला चीज बस इतना सा है कि ये जो डिनोमिनेटर ही है जीरो कभी नहीं होना चाहिए। तो चलो पहले फाइंड कर लेते हैं कि कब कब है डिनोमिनेटर जीरो, उसको छोड़ के बाकी सब ले लेंगे, क्या ही दिक्कत है। तो x square minus five x plus four is equal to zero, तो x square minus four x minus x plus four is equal to zero, X x minus four minus one x minus four is equal to zero. तो x की वैल्यू क्या मिली, वन और फोर। तो मेरा जो डोमेन होगा वो क्या हो जाएगा भाई, सारे रियल नंबर्स, बस उसमें वन और फोर नहीं होने चाहिए। समझ में आया क्यों नहीं होने चाहिए? क्योंकि वन और फोर अगर हो गए तो मेरा जो डोम ए, जो फंक्शन है वो अनडिफाइंड हो जाएगा, क्योंकि उसका जो डिनोमिनेटर है वो जीरो हो जाएगा। समझ में आई बात कि नहीं? चलो ठीक है, फिर इसको नोट करो और सवाल देखते हैं। तो नेक्स्ट सवाल जो हमारे पास है वो है ये कि फंक्शन हमारा कुछ ऐसा डिफाइंड है और बोल रही है कि ग्राफ बनाओ, f of x is equal to one minus x जब x लेस देन जीरो है, वन जब x इक्वल टू जीरो है, और x प्लस वन जब x ग्रेटर देन जीरो है। तो क्या करोगे, बोल रहे हैं कि ग्राफ बनाओ इसका। तो सिंपल है भाई, अपनी दुनिया को तीन पार्ट में डिवाइड करना पड़ेगा। ऐसा इधर वाले के लिए फंक्शन क्या रहेगा, y is equal to x plus one, ऐसा डब्बा बनाना, x y प्लॉट कर देना, ठीक है। सेम इस साइड में क्या होगा, y is equal to one minus x, फिर से डब्बा बनाओगे, x y प्लॉट कर दोगे, और वन पे क्या रहेगा, वन, बाकी जो आया होगा वो वैसा। कोई दिक्कत? सिंपल सा है, आराम से बना सकते हो इसका ग्राफ, कोई खास इसमें दिक्कत नहीं जाएगी। तो ये सारे मिसलेनियस के एग्जाम्पल बहुत ही सिंपल थे, मुझे नहीं लगता इसमें कहीं कुछ दिक्कत आने वाली है। मैं एक सवाल और ले लेता हूँ जो एक्सरसाइज से है, ठीक है। इसमें यह है कि डोमेन और रेंज निकालना है हम लोगों को फंक्शन का, f of x is equal to under root x minus one का, ठीक है। इसका डोमेन और रेंज दोनों निकालना है। तो इधर देखो, डोमेन निकालने के लिए क्या है, मैं x की क्या क्या वैल्यूज रख सकता हूँ, x की कौन कौन सी वैल्यू रखना है मेरे को ये डिसाइड करेगा रूट। रूट बोलता है कि मेरे अंदर नेगेटिव नहीं जाना चाहिए, तो इसका मतलब क्या है कि ये जो x माइनस वन है it should be greater than equal to zero, तो x should be greater than equal to one. तो तुमको डोमेन क्या मिला, डोमेन तुमको मिल गया क्या,
वन से
वन से इन्फिनिटी। बताओ कोई दिक्कत? ये वाला ओपन ब्रैकेट होगा, ठीक। अच्छा, अब इसका रेंज निकालना है। रेंज देखोगे तो वन से इन्फिनिटी है, वन से इन्फिनिटी है। वन रखोगे जो सबसे लीस्ट वैल्यू है, तो वन रखोगे तो क्या मिलेगा तुमको, जीरो, है ना। अच्छा, तो मतलब इसका मतलब क्या है कि जीरो से तो बड़ा ही आना वैल्यू, क्योंकि वन से जैसे ही बड़ी वैल्यू रखोगे वैल्यू कुछ आ जाएगी पॉजिटिव, और ये रूट जीरो से बढ़ता जाएगा, ठीक है ना। अब जैसे जैसे वैल्यू बढ़ती जाएगी ये वैल्यू बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी, इन्फिनिटी रखोगे तो क्या आएगा, इन्फिनिटी माइनस वन क्या होता है? इन्फिनिटी, इन्फिनिटी का रूट क्या होता है? इन्फिनिटी, क्योंकि वो तो अनडिफाइंड नंबर है। तो इसका मतलब क्या है कि इसका जो रेंज है वो ये है। बताओ कोई दिक्कत? तो इसी तरीके से इसमें डोमेन और रेंज निकालना होता है, और ऐसे सवाल ना JEE में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं डोमेन और रेंज पे। तो ध्यान ये रखना है कि जब डोमेन पूछेगा तो फाइंड करना है कि कौन-कौन सी एक्स की वैल्यूज हैं जो फंक्शन में जा सकती हैं, और जब रेंज बोलेगा तो तुम यही सोचोगे कि उसका जो डोमेन मेरे पास आया उसमें से मेरे पास क्या ऐसा है जो इस फंक्शन का मिनिमम वैल्यू दे, क्या मैक्सिमम वैल्यू दे, उसको रखोगे और उसी के बीच में तुम्हारा फंक्शन आएगा, जो आउटपुट मिलेगा वो। समझ में आया? ठीक है, तो बाकी मिसलेनियस के सवाल कोशिश करो, और ये चैप्टर हमारा यहीं समाप्त हो गया। ठीक है।